आज सॉल्व करेंगे SSC CGL 2020 का 20 August shift 1 वाला पेपर। तो 13 तारीख हो चुका, 16 तारीख, 17 तारीख, नेक्स्ट था 18, 18 के बाद पेपर हुआ था 20 तारीख को। 20 मिनट का टाइमर लगा लेते हैं। चलिए पहला सवाल, ईडीएम का मतलब बताना है अ बैड एग। अमर कह रहा है ऑप्शन बी, ठीक है। तरुण, तरुण को डी लग रहा है, someone who regularly makes mistake. अब बैड एग का मतलब होता है कि बहुत डिसऑनेस्ट और अनरिलायबल, बिल्कुल जिस पे भरोसा ना किया जा सके ऐसा व्यक्ति। अब बैड एग भी यहाँ पे करेक्ट है। सिनोनिम बताना है टैग का। तो टैग लगाते हैं चीज़ों पर, मार्केट वगैरह जाते हैं तो टैग लगा हुआ मिलता है, तो वो होता है लेबल। साइफन क्या होता है? साइफन, अमर आपको आइडिया साइफन का? साइफन जैसे जो अभी मुझे याद आ रहा है, साइफन ऑफ मनी, मतलब कहीं से पैसा जो है खींच के आप ले गए। जैसे कई बार रहता ना कि जो, अ, फ्रॉड वगैरह कर देते हैं बैंक के साथ, तो वो बैंक का पूरा पैसा चूज कर ले जाते हैं, तो साइफन उस तरह का मीनिंग आता है। किसी चीज़ को सक कर लेना, एब्जॉर्ब कर लेना, वो होता है साइफन। तीसरा जम्बल सेंटेंसेस। थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ। नीचे वाला पार्ट दिख रहा है यहाँ का, लेंदी है थोड़ा। स्टार्ट किससे करें? बी से स्टार्ट होगा। तरुण कह रहा है कि बी के बाद ए का पेयर बन रहा है। अकॉर्डिंग टू his hypothesis. तो नाउन प्रोनाउन देखेंगे यहाँ पर, स्पेनिश साइंटिस्ट जो भी हैं उनका नाम है, ये नाउन बन गया, उसका प्रोनाउन यहाँ पे रिफर किया जा रहा है। तो बी के बाद ए, आपका जो ऑब्जर्वेशन है बिल्कुल सही है, एक ही ऑप्शन में है, option number A. Passive voice बनाना है, you can solve this problem. Simple सा एक लाइन का दे दिया।
This problem can be solve by you, be solve, be form plus third बना दिया, ये भी करेक्ट है, ये करेक्ट होगा। Incorrectly spelled word, magnificent, articulate, colossal, consensus. Colossal repeat हुआ, किसी दूसरे शिफ्ट में भी ये शब्द दिखा है। कोलोसल का क्या मतलब था? विशाल का है, विशाल का है, करेक्ट। मैग्निफिसेंट तो पता है। आर्टिकुलेट, अमर, आर्टिकुलेट, आर्टिकुलेट का मतलब होता है किसी चीज को स्पष्ट शब्दों में बताना। He articulated the matter very well, तो है ना, हाँ, आर्टिक मतलब साफ शब्दों में उन्होंने अपनी बात को रखा, बिल्कुल। चलो, इनकरेक्टली स्पेल्ड, स्पेलिंग मिस्टेक कहाँ पर है? एम ई जी नहीं होता, एम ए जी करेक्ट है यहाँ पे, एम ए जी। डी में लग रहा है, सही लग रहा है। देखो यहाँ पे सी की जगह एस होना चाहिए, कंसेंसस ना, कंसेंट से याद रख सकते हैं, कंसेंट, एस आता है उसमें भी, सी नहीं आता। यहाँ पर भी सेम प्रॉब्लम है, सी की जगह एस आएगा, तो ऑप्शन डी में एरर है। हम्म, यहाँ पर एरर बताना है, बहुत बढ़िया, सीधा सीधा दिख रहा है यहीं पे स्टार्ट होती। रणबीर कुड नॉट वेंट नहीं होता, रणबीर कुड नॉट गो होगा यहाँ पे, तो सी यहाँ पर मार्क करेंगे। एरर डिटेक्ट करना है। अमर कह रहा है बी, हैज आएगा हैव की जगह, यहाँ पर, यहाँ पर हैज होना चाहिए, तो ऑप्शन बी। बहुत बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड एरर है, बिल्कुल इनमें दिमाग नहीं लगेगा, टाइम भी नहीं लगेगा। Fill in the blank has increase in recent years. ना क्रेडिट कार्ड के साथ फ्रॉड किया जाता है। बाकी देख लेते हैं, फ्रीड का मतलब तो पता ही है, फ्लूक, फ्लूक उड़ जाना नहीं होता फ्लूक का मतलब, फ्लूक का मतलब होता है तुक्का मारना, फ्लूक, फ्लूक या फिर कह सकते हैं बाय चांस कोई चीज़ हो जाती है तो वो फ्लूक होता है। कि आपको आज आपको जो है तीरंदाजी नहीं आती है, लेकिन आपने ऐसे ही कहीं पे गए, एक लिया और निशाने पे लग गया, तो वो हो जाएगा फ्लूक। हाँ, मेले में जो शूटिंग करते हैं, करेक्ट, वो हो जाता है फ्लूक। फ्लेक, फ्लेक से मुझ फ्लेक से मुझे याद आ रहा है स्नो फ्लेक, है ना, एक परत जैसी जम जाती है किसी चीज़ की, फ्लेक, पतला सा चपटा सा, वो होता है फ्लेक। यहाँ पर फ्रॉड आएगा, credit card fraud has increased in recent years.
एंटोनिम बताना है ब्लेमिश का। और उन्होंने बताया आसान आ रहा है और आ गया ब्लेमिश। एंटोनिम बताओ ब्लेमिश का। देखो पहले तो शब्द देखो और पूछा क्या है, एंटोनिम या सिनोनिम। हम्म, ब्लेमिश का मतलब नहीं आइडिया। चलो ऑप्शंस यूज करके कुछ देखो, अगर मान लो एग्जाम में आता तो क्या करते। तरुण कह रहा है परफेक्शन लगाता। अमर, ब्लेमिश का मतलब होता है किसी पे दोष लगाना, है ना, इस तरह का होता है ब्लेमिश। इसी से जुड़ा एक और शब्द है टार्निश, छवि को धूमिल करना, टार्निश। तो ब्लेमिश भी होता है दोष लगाना ना, किसी को दोष लगा के मतलब उसको नीचा दिखाने की बात हो रही है, कुछ खराब करने जैसे यहाँ पे सेंस आएगा, नेगेटिव सेंस है। तो डैमेज है, कुछ खराब कर रहे हो आप, स्टेन लगा रहे हो, धब्बा लगा रहे हो, डिस्कलराइजेशन और परफेक्शन। तो ये पता नहीं यहाँ क्या कर रहा है, लेकिन परफेक्शन यहाँ पे लगाएंगे। ब्लेमिश का एंटोनिम इन ऑप्शंस में से परफेक्शन को टिक करेंगे। Fill in the blank, allergic ना, इनका मतलब ना भी पता हो तो भी यूजिंग कॉमन सेंस यहाँ पे अपने को पता है एलर्जिक रिएक्शंस होती हैं, तो यहाँ पे ए लगा देंगे। एनीवेज, रिटॉर्ट क्या होता है? रिटॉर्ट एस एस SSC में जो भी शब्द आ रहे हैं ना, इनको लिखते चलना, क्योंकि क्या है कि किसी ना देखो शिफ्ट में तो रिपीट होते हुए दिख रहे हैं, कोलोसल दिखा, इसके पहले और भी बहुत सारे शब्द थे, तो हो सकता है कि 2021 वाले एग्जाम्स में से फिर इनमें से कुछ ना कुछ उठ के चला है। रिटोर्ट, अमर आपको आइडिया रिटोर्ट? रिटोर्ट का मतलब कह सकते हैं कि करारा जवाब देना ना, ही रिटोर्टेड समथिंग समथिंग, तो करारा जवाब देना रिटोर्ट होता है। रिजॉइंडर, ये, अ, कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स होती है ना, वहाँ पे ये शब्द कई बार यूज में आता है, rejoinder. He filed the rejoinder, इसका भी मतलब होता है कि जवाब अपना प्रत्युत्तर वहाँ पे फाइल करना, रिजॉइंडर। दो, अ, नहीं कोई भी, जैसे कि अगर आपके और मेरे बीच में केस चल रहा है तो आपने पहले अपना पक्ष रखा, तो फिर मैं अपना रिजॉइंडर वहाँ पे पेश करूँगा, है ना, मैं अपना पक्ष रखूँगा तो रिजॉइंडर पेश, पेश करूँगा। ये दोनों शब्द काफ़ी कुछ सिमिलर से हैं। ये वाला होता है कि तीखी प्रक्रिया देना, करारा जवाब देना, और रिजॉइंडर होता है कि अपना पक्ष रखना।
Eleventh, one word substitution usually given as a present. देखो इसकी स्पेलिंग पर भी पहले बात कर चुके हैं ना, तो इंपॉर्टेंट हो गया अब तो ये। बुटीक इसकी भी स्पेलिंग आ सकती है। तो बुके होता है जो गुलदस्ता अपन देते हैं। सिनोनिम बताना डेट्रीमेंटल, जैसे कि fast food is detrimental to health, तो हार्मफुल होता है, डेट्रीमेंटल कोई चीज़ खराब। Incorrectly spelled word, cadre, commit, carnivorous, calendar. Commitment की स्पेलिंग में डबल एम आता है, सिंगल एम आता है? डबल एम ही आता है, कमिट ठीक है। अब दिखा हमारे को, है ना, बहुत क्लासिक स्पेलिंग मिस्टेक बनती है इसमें। क्या इसमें गलत है? ए आता है, एग्जैक्टली ई की जगह ए आता है। कैलेंडर अपना जो पंचांग होता है वो ए के साथ होता है। कार्निवोरस क्या होते हैं? मांसाहारी जो रहते हैं, मांसाहारी पशु जो रहते हैं, Herbivorous, carnivorous, correct. Cadre, omnivorous दोनों खा लेते हैं। कार्डर, हाँ, पर आ, सिर्फ आ, उसी में नहीं होता, कार्डर का एक जनरल मीनिंग होता है। जैसे कह सकती कि ये कार्डर बेस्ड पार्टी है, तो क्या मतलब उसका कार्डर बेस्ड? हाँ, साइंटिस्ट का कार्डर हो सकता है, डॉक्टर्स का कार्डर हो सकता है, मतलब एक ग्रुप ऑफ पीपल होता है जो एक किसी चीज़ में प्रोफेशनल होते हैं, वो होता है कार्डर। तो यहाँ पे इनकरेक्टली है कैलेंडर। ईडियम बताना टाइड समवन ओवर। देखो दो ऑप्शंस अगर एलिमिनेट भी करने पड़ते हैं तो कंप्लीट अ वोयाज, वोयाज का मतलब तरुण आपने शेयर भी किया था, हाँ कोई जर्नी, हाँ हाँ कोई भी लंबी यात्रा अपनी वॉयज कहलाती है, तो ये तो नहीं होगा। Get a boat ready to cross a river है ना, ये तो इसको तो देखते हटाएँगे। ए और बी में कंफ्यूजन हो सकता है, तो अगर ना भी आता हो तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट में अपने दो यहाँ पे आ जाएँगे। टाइड समवन ओवर का बी यहाँ पे करेक्ट है। Give temporary help using financially, किसी भी तरह की हेल्प हो सकती है। अब इसको कैसे याद रखें, टाइड समवन ओवर का मतलब किसी को धक्का लगा के आपने पार पहुंचा दिया, मदद कर दी आपने उसकी, टाइड समवन ओवर।
One word substitution, one who does not believe in the existence of God. देखो एनार्किस्ट, एनार्किस्ट ये रिपीट हो रहा है, एक बार एनार्की आ चुका है। आंसर तो इसका बी है, एथिस्ट। एनार्किस्ट का क्या मतलब होता है? हम्म, अराजक, अराजक, अराजक व्यक्ति जो लोग होते हैं, हाँ, जो कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह नहीं मानते हैं, कुछ भी अपना कुछ भी थ्रेट वगैरह देने लगते हैं, ये सब एनार्किस्ट होते हैं। इगोटिस्ट, हाँ, सब कुछ ईगो से आ रहा है तो यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। हाँ, अपनी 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 बड़ाई करते रहना। साइनिक, अपने मियाँ मिट्टू, मुंह मियाँ, अपने मुंह मियाँ मिट्टू। <laughs> साइनिक, साइनिक, साइनिक पागल नहीं होता, साइनिक पागल नहीं होता। साइनिक का मतलब होता है, कह सकते हैं कि आ, किसी चीज़ पे आ, सवाल ज़्यादा पूछना, मतलब उसको शक की दृष्टि से देखना, है ना, बहुत उस पर तीखी प्रतिक्रिया अपनी रखना, एकदम आसानी से मान नहीं लेना। साइनिक। यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन देखना है होगा कि नहीं। After the old building was pulled out, the building contractor surveyed the progress of the work. Tarun कह रहा है पुल डाउन होना चाहिए, गिरा देना है ना, पुरानी बिल्डिंग को गिरा देने की बात हो रही है, डिमोलिश करने की बात हो रही है, तो वो होता है पुल्ड डाउन। हाँ, खींच, पुल्ड आउट का मतलब होता है किसी चीज को खींच के निकालना। यस यस यस। चलो जंबल सेंटेंस, छोटा सा है, प्यारा है, बढ़िया है, दस पंद्रह सेकंड बनाएंगे, आगे बढ़ जाएंगे, है ना। सीक्वेंस बन रहा है, साफ साफ दिख रहा है। पहले ये कुछ बोल रही है, मुझे कुछ पूछना है, तो वो पिताजी कह रहे हैं हाँ बोलो, मुझे एक स्कूटर दिला दो, वो कह रहे हैं नहीं। <laughs> है ना, B A D C, option D. Antonym बताना एंग्जाइटी का, रिपीट हो गया देखो एंग्जाइटी। आप बार बार एंटोनिम सिनोनिम में फंस जाते हो, इसलिए मैं आपको बार बार बोलता हूँ यहाँ पे पढ़ो, सिनोनिम बोला है कि एंटोनिम बोला है। एंग्जाइटी का क्या मतलब होता है, <laughs> है ना। एंग्जाइटी जब एग्जाम देने जाते हैं, एग्जाम हॉल के अंदर होते हैं, तो अपने को एंग्जाइटी फील होती है, तो नर्वसनेस, पैनिक, रेस्टलेस रहते हैं। तो ये दोनों तो हो गए इसके सिनोनिम। एंटोनिम बनेगा सर्टेनिटी। सर्टेनिटी नहीं होता, आई नहीं आता, सर्टेनिटी होता है।
यहाँ पे बताओ सब्स्टिट्यूशन इससे आसान क्या आएगा, है ना। सिंपल अपना ये जो कहा, an apple, an apple a day keeps the doctor away, an apple proverb है, यस, ऑप्शन सी। हम्म, इनडायरेक्ट बनाना है इसका। <laughs> The professor said to the media persons, from our research we have come to the conclusion that there is life on that planet. एक तो, एक तो ये चेंज होगा और एक यहाँ पे ये भी चेंज होगा, दो चीज़ें तो दिख रही हैं। हैव का हैड होगा तो हैड यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर नहीं आ रहा, बी को एलिमिनेट कर देंगे। यहाँ पर हैड आ रहा है, यहाँ पर नहीं आ रहा, डी को एलिमिनेट कर देंगे। फिर आर को भी चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पे आर एज इट इज आ रहा है, ए एलिमिनेट हो जाएगा, सी बचा, यहाँ पे देयर आ रहा है, सी यहाँ पे टिक करेंगे। तो जब भी इस तरह का लॉन्ग अपने को दिखे तो उसमें दो तीन कीवर्ड पकड़ लो, इसमें क्या चेंज होगा, ऑप्शन एलिमिनेट करो, आगे बढ़ जाओ, नहीं तो क्या होगा, पढ़ते ही रह जाएँगे फिर अपन इसको। 21 cloze test, 5 senses sixth sense की बात हो रही है, ठीक है। पहला पाँच सेंस की बात हो रही है तो यहाँ पे आर लगाएँगे, 5 senses are so and so, sight, hearing, taste, touch and smell, smell. Third, what is sometimes referred, correct है ना, what is sometimes referred to as sixth sense is a power to be aware I am aware of something, I am aware of this concept, तो of, aware of things independently of the 5 senses. आखिरी सवाल।
फाइव फिजिकल सेंसेस, यहाँ पे ये सब सेंस की बात हुई थी तो उन्हीं के वापस रेफर कर रहे हैं, फाइव फिजिकल सेंसेस। चलो, क्लोज टेस्ट बहुत ही आसान था, तीस सेकंड में पांचों चारों सवाल पांचों सवाल यहाँ पे बन जाते हैं। ये सब छोटी छोटी जगह जहाँ पे टाइम बचा लेना होता है, जहाँ लेंदी आए वहाँ पे बचा हुआ टाइम इन्वेस्ट करके मुश्किल वाले सवालों को अपन फिर देख सकते हैं। हाँ देखो, रिपोर्टेड स्पीच वाला अगर कभी भी बड़ा आ रहा है ना तो कोई दिक्कत नहीं, पूरे पूरे मत पढ़ो उसको, कीवर्ड सिलेक्ट करो, वो कहाँ कहाँ चेंज हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं उस हिसाब से ऑप्शंस एलिमिनेट करो और आगे बढ़ जाओ, क्योंकि उनको एक एक पूरा पूरा रीड करेंगे ना तो वो बहुत टाइम अपना खा जाएगा और अल्टीमेटली करना तो वही पड़ेगा। तो उसको स्टार्टिंग से ही अपनी हैबिट बना लो कि बड़ा कुछ दिख रहा है ना तो उसमें कीवर्ड पकड़ो, कहाँ कहाँ हट रहे हैं, ऑप्शंस एलिमिनेट करो और टिक कर दो। सेकंड शिफ्ट सॉल्व करेंगे अब अगले वीडियो में।